नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि कर्मचारियों को बहुत बड़ा तोहफा मिल चुका है। मानदेय में पाँच प्रतिशत वृद्धि का कर दिया गया है ऐलान, मार्च में बढ़कर आएगा वेतन। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल उनके मानदेय में पाँच प्रतिशत की वृद्धि की गई है। इसका फायदा हजारों कर्मचारियों को मिलेगा। इतना ही नहीं, कर्मचारियों को यह लाभ एक अप्रैल 2021 से उपलब्ध होगा। इसके बाद उनके वेतन में बम्पर बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। दरअसल झारखंड की सोरेन सरकार ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत कार्यरत कर्मचारियों को बड़ा लाभ दे दिया है, जहां उनके मानदेय में पाँच प्रतिशत की वृद्धि का ऐलान किया गया है। और साथ ही बता दें कि इससे पहले मानदेय की वृद्धि के प्रस्ताव को भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से स्वीकृति दी जा चुकी है। इसके बाद अब इस स्वीकृति का पालन करते हुए झारखंड ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन समिति के अपर अभियान निर्देश निर्देशक विद्यानंद शर्मा पंकज ने मानदेय वृद्धि के आदेश जारी कर दिए हैं। दोस्तों, जारी आदेश के मुताबिक स्वास्थ्य मंत्रालय भारत सरकार द्वारा आरोपी 2021 2022 में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत कार्य करने वाले कर्मचारियों को पाँच प्रतिशत मानदेय वृद्धि करते हुए मानदेय का भुगतान किया जाएगा। वही यह भुगतान एक अप्रैल 2021 से लागू होगा। बता दें कि कोरोना की दूसरी लहर के दौरान नियुक्त हुए कर्मचारियों को इसका लाभ नहीं मिलेगा। इसके बाद इस वृद्धि का लाभ उन कर्मचारियों को मिलेगा जिनकी नियुक्ति कोरोना काल में की गई है। इस मामले में जारी आदेश में झारखंड ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का कहना है कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन झारखंड के अंदर गए थे। जिन कर्मचारियों की सेवा 31 मार्च 2021 को एक वर्ष पूर्ण करती है, उन्हें उनके वर्तमान भुगतान के साथ पाँच प्रतिशत मानदेय वृद्धि का लाभ दिया जाएगा। हालांकि एनएचएम झारखंड के अधीन कार्य करने वाले ऐसे कर्मचारी जिन्होंने 31 मार्च 2021 को एक वर्ष पूरा कर लिया है, ऐसे कर्मचारियों को इस मानदेय वृद्धि का लाभ नहीं होगा। 31 मार्च 2020 से पहले नियुक्त होने वाले कर्मचारियों को मानदेय वृद्धि का लाभ नहीं मिलेगा। इसके बाद प्रदेश के करीब हजारों ऐसे कर्मचारी होंगे जिन्हें मानदेय भुगतान से वेतन में बढ़ोतरी दी जाएगी। एक साल के पाँच प्रतिशत मानदेय के साथ हजारों कर्मचारियों को मार्च महीने से वेतन में वृद्धि का लाभ मिलेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।